हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? तो शुरू करते हैं आज का एपिसोड। एपिसोड सोलह अंडरवर्ल्ड किंग अब तक शिव अपने केबिन में बैठा कुछ डॉक्यूमेंट चेक कर रहा था। वो आज काफ़ी अच्छे मूड में था, जिससे सारे एम्प्लॉय भी आज काफ़ी खुश थे। आज उनको उनके बॉस का गुस्सा नहीं झेलना पड़ेगा। शिव को किसी का कॉल आता है, उधर से कुछ कहा जाता है और शिव के चेहरे के एक्सप्रेशन बहुत ही कठोर हो जाते हैं। वो कहता है, अपने आड़े पे मिलो, मैं आ रहा हूँ, और बाकी सबको इन्फॉर्म करने को कहता है। शिव कॉल रखने के बाद अपने असिस्टेंट राघव कार निकलने को कहता है और अपने केबिन से निकलकर प्राइवेट लिफ्ट में चला जाता है। उसके साथ उसका असिस्टेंट राघव और उसका पर्सनल बॉडीगार्ड रोकी और नमन भी साथ थे। राघव ने ड्राइवर को इन्फॉर्म कर दिया था गाड़ी निकलने को। शिव ग्राउंड फ्लोर का बटन दबाता है। थोड़ी देर में वो ग्राउंड फ्लोर पर पहुंच जाता है और जल्दी से अपनी कार में बैठकर निकल जाता है। उसके साथ फ्रंट वाली सीट पर ड्राइवर के बाजू में राघव बैठा था। उसकी कार के आगे और पीछे तीन तीन गाड़ियां चल रही थी। वो सब उसके बॉडीगार्ड की कार थी जो कि उसके सेफ्टी के लिए थी। आखिर इतना बड़ा बिजनेसमैन जो था और उतने ही उसके दुश्मन, तब कोई हमला कर दे कुछ कह नहीं सकते। अब आगे शिव की कार जंगल के बीचों बीच बने एक खंड के सामने जाकर रुक गई। उसकी कार के साथ आए हुई बॉडीगार्ड की कार भी एक के बाद एक रुक गई। सब अपनी अपनी कार से निकलकर बाहर खड़े हो गए थे। कार के रुकते ही राघव ने जल्दी से उतरकर शिव के साइड का गेट खोल दिया। शिव कार से निकलकर लंबी लंबी कदमों के साथ तेजी से उस खंड में घुस गया। उस खंड के आजू बाजू सौ किलोमीटर तक हाई सिक्योरिटी थी। कोई भी वहां बिना इजाजत के प्रवेश नहीं कर सकता था। किसी ने उसके अंदर आने की कोशिश की तो सिक्योरिटी अलार्म बज जाता और तुरंत शिव और उसके साथियों को पता चलता, उसी के साथ वो पकड़ा जाता। सारी सिक्योरिटी लेटेस्ट हाईटेक टेक्नोलॉजी से बनाई थी। शिव के साथ उसके साथ आए हुए लोग भी उस खंड में प्रवेश करते, बट कुछ ही बाकी के खंड के बाहर पहरा दे रहे थे। शिव खंड में प्रवेश करके अंदर जाके उस खंड में बने एक कमरे के सामने जाकर खड़ा हो जाता है और उस डोर के बाजू में लगे हुए बटन को प्रेस करता है। उसके सामने आई स्कैन का ऑप्शन आता है तो उस पर क्लिक करता है। उसके बाद फिंगरप्रिंट स्कैन और पासवर्ड टाइप करने के बाद वो दरवाज़ा खुल जाता है। उसी के साथ शिव और उसका असिस्टेंट राघव एंड उसके bodyguard Naman and Rocky enter करते हैं। बाकी के बाहर ही खड़े होते हैं। अंदर के रूम का नज़ारा ही अलग था। बाहर से खंड लगने वाला टूटा हुआ अंदर से बिल्कुल एक आलीशान हवेली जैसे लग रहा था। उसके अंदर सब सुविधा मौजूद थी, फुली मॉडर्न था। वहां पर बैठे हुए सभी लोग डोर खुलने के साथ शिव के एंट्री पर खड़े हो जाते हैं और उसे ग्रीट करते हैं। शिव उन सब के सामने से होकर एक आलीशान चेयर पर जाकर बैठ जाता है। उसका ऑरा किसी राजा से कम नहीं था। शिव सबको अपनी अपनी सीट पर बैठने को कहता है और बोलने का इशारा करता है। उनमें से एक आदमी जिसका नाम राहुल था वो बोलता है, हमें इन्फॉर्मेशन मिली राका इलीगल हथियारों और ड्रग्स की सप्लाई करने वाला है और वो डील आज रात को दो बजे होगी। उसके साथ कुछ फॉरेन क्लाइंट भी है। अगर ऐसा हो गया तो हमारा देश बहुत बड़ी मुसीबत में आ जाएगा।
हमें कुछ भी करके ये डील रोकनी होगी। वो जहाज़ समुद्र से आ रहे हैं शीप में जिसमें ड्रग है। वो उतरने के बाद इधर से इलीगल हथियारों को वहाँ भेजा जाएगा। पूरे के पूरे पाँच करोड़ की ड्रग्स रात को बारह बजे इंडिया आ जाएगी और इधर से उधर हथियारों को भेजा जाएगा। ये इन्फॉर्मेशन बहुत ही कॉन्फिडेंशियल रखी गई थी। हम अभी आधे घंटे पहले इसके बारे में पता चला, अभी भी हमारे पास पूरे आठ घंटे हैं, हमें कुछ भी करके उसे रोकना होगा। इतना कहकर वो चुप हो जाता है। उद्धरण चिन्ह डॉट। शिव उसकी बातों को सुने के बाद कहता है, टीम को इन्फॉर्म करो और रेडी रहने को कहा, हम ठीक बारह बजे उन पर अटैक करेंगे। जब वो शीप इंडिया पहुँच जाएगी तब और वो सारा ड्रग्स जब्त करेंगे और हथियार भी। सबको जल्दी से इन्फॉर्म करो और रेडी रहने को कहो। मुझे सब टाइम पर रेडी चाहिए, समाज गए। उद्धरण चिन्ह डॉट। सब एक साथ, जी बॉस। शिव सिंघानिया एशिया का नंबर वन बिजनेसमैन के साथ ही एक अंडरवर्ल्ड का किंग भी है, पर वो कोई गलत काम नहीं करता बल्कि गलत करने वालों को सफाई करने का काम करता है। अंडरवर्ल्ड में उसके नाम का दबदबा है, सब उसके नाम से ही डर जाते हैं। वैसे उसे किसी ने नहीं देखा, बस उसके वफादार लोगों के सिवाय जो भी बस उंगलियों पर गिने जाएंगे इतने ही है। शिव को अंडरवर्ल्ड में किंग के नाम से जाना जाता है। उसी के साथ वो इंडिया के नेशनल सिक्योरिटी में एक बड़े ऑफिसर के तौर पर काम करता है। अंडरकवर एजेंट क्राइम कम करने के लिए ही उसने अंडरवर्ल्ड में कदम रखा था, जिससे इंडियन आर्मी को भी बहुत हेल्प मिलती थी। जो काम वो नहीं कर सकते वो आसानी से शिव कर देता। कोष्टक डॉट। थोड़ी देर वो लोग अपने प्लान पर डिस्कस करते और फिर जैसे आए थे वैसे उस जगह से चले जाते हैं। शिव भी अपनी कंपनी पहुंच गया था। लंच का टाइम हो गया था। शिव को श्रेया का ख्याल आता है तो वो उसे कॉल करता है। दो रिंग में ही श्रेया कॉल उठाती है और अपनी प्यारी आवाज में हेलो कहती है। शिव जैसे ही श्रेया की कोमल आवाज सुनता है तो उसे बहुत ही सुकून मिलता है। श्रेया को जब उधर से कोई रिस्पॉन्स नहीं मिलता तो एक बार फिर हेलो कहती है। उसकी आवाज़ से शिव होश में आता है और उसे कहता, क्या कर रही हो अभी? श्रेया कहती है, कुछ खास नहीं, बुक पढ़ रही हूँ। आप बोलिए, अपने कॉल क्यों किया? उद्धरण चिन्ह डॉट। शिव कहता है, तुम्हारी याद आ गई थी इसलिए। अच्छा तुमने लंच किया क्या? उद्धरण चिन्ह डॉट। श्रेया शिव की प्यारी बातें सुनकर ब्लश करती है, उसे बहुत ही खुश थी। वो मुस्कान के साथ उससे कहती है, नहीं अभी करना है, अपने किया लंच? उद्धरण चिन्ह डॉट। शिव कहता है, नहीं किया अभी तक, चलो साथ में करते हैं, रेडी हो जाओ, मैं तुम्हें पिक करने आता हूँ, ठीक है? उद्धरण चिन्ह डॉट। श्रेया कहती है और कहती है और कॉल काट कर जल्दी से जाकर ड्रेस चेंज करने लगती है। इधर शिव कॉल कट करने पर अपने असिस्टेंट राघव को फाइव स्टार रेस्टोरेंट में एक टेबल प्राइवेट रूम बुक करने को कहता है और केबिन से निकलकर अपने प्राइवेट लिफ्ट में चला जाता है।
और ग्राउंड फ्लोर का बटन दबाता है। लिफ्ट ग्राउंड फ्लोर पर रूम जाती है। वो वहाँ से पार्किंग लॉट में जाता है और अपनी कार में जाकर बैठ जाता है। राघव भी जैसे शिव ने कहा वैसे करता है और डिटेल शिव को सेंड करता है। शिव कार चालू करके श्रेया के घर की तरफ़ चला जाता है। वो आज खुद ही कार ड्राइविंग कर रहा था और उसके बॉडीगार्ड उसे सीक्रेटली फॉलो कर रहे थे। आधे घंटे बाद शिव श्रेया के विला के सामने कार रोक देता है। थोड़ी देर में ही श्रेया आती है और कार में बैठ जाती है। उसने ब्लैक जीन्स और रेड कलर का क्रॉप टॉप पहना था। उसने बालों को खुले ही छोड़ा था। आँखों पर हल्का सा काजल और रेड लिपस्टिक होठों पर लगाई थी। बस इतने में ही वो बहुत ही खूबसूरत लग रही थी। शिव की नज़र तो उस पर ठहर ही गई। शिव भी कुछ कम नहीं लग रहा था। उसने ब्लैक कलर का तीन पीस सूट पहना, हाथ में ब्रांडेड वॉच, अच्छे से सेट किए हुए बाल वो भी कहर ढा रहा था। श्रेया की भी नज़र उस पर गई तो वो भी उसे देखती ही रह गई। दोनों हो एक दूसरे के आँखों में खो गए थे। पास की जाती हुई कार की आवाज़ से दोनों होश में आ गए। शिव ने श्रेया को सीट बेल्ट लगाने को कहा। सीट बेल्ट लगाने के बाद शिव ने कार चालू की और रेस्टोरेंट की तरफ़ चले गए। रास्ते में दोनों ने ही एक दूसरे को कुछ नहीं कहा, पर चोर नज़र से एक दूसरे को देख रहे थे। ये बात दोनों ने ही नोटिस की थी एक दूसरे के बारे में। शिव कार एक बहुत ही बड़े लग्जरियस रेस्टोरेंट के सामने आकर रोकता है। शिव कार से बाहर निकल गया और श्रेया की तरफ़ डोर खोल दिया और श्रेया को कार से बाहर निकलने में हेल्प की। श्रेया कार से बाहर निकलकर अपने सामने दिख रहे रेस्टोरेंट को देखती ही रही। बहुत ही अच्छा एनवायरनमेंट था रेस्टोरेंट का। बाहर बहुत से अलग प्रकार के पेड़ लगाए गए थे, जिससे नेचुरल एयर फ्लो हो सके और बिल्डिंग स्ट्रक्चर भी बहुत ही आई कैचिंग था। यूएसए के बहुत बड़े और फ़ेमस आर्किटेक्ट ने डिज़ाइन किया था। यहाँ पर ज़्यादातर अमीर लोग ही आते थे अपर सोसाइटी के, क्योंकि रेस्टोरेंट हमेशा ही फुल होता था और और यह का खाना बहुत ही फ़ेमस था और साथ ही महँगा भी। श्रेया और शिव दोनों ही एक दूसरे का हाथ पकड़कर रेस्टोरेंट के अंदर चले गए। जाते वक्त शिव ने कार की कीज अपने बॉडीगार्ड को दे दी, जो कि सीक्रेटली उनको प्रोटेक्ट कर रहा था। रेस्टोरेंट में एंटर करने के बाद वो लोग अपने बुक किए हुए प्राइवेट रूम में चले गए। उनके वेलकम के लिए उस रेस्टोरेंट का मैनेजर आ गया था। उसने पूरे रिस्पेक्ट के साथ उन्हें उनके रूम में ले गया। रूम में जाने के बाद शिव ने श्रेया के लिए चेयर खींची। श्रेया उसके ऊपर बैठ गई। शिव भी उसके फ्रंट वाली चेयर पर बैठ गया। उसने मेनू श्रेया की तरफ़ कर दिया। श्रेया ने दो तीन डिशेज ऑर्डर की। शिव ने भी उसमें दो डिशेज और एक की। वेटर और मैनेजर वहाँ से चले गए। कमरे में सिर्फ़ श्रेया और शिव ही थी। श्रेया को वो रेस्टोरेंट बहुत ही पसंद आया था। दोनों ऐसे ही बैठकर बातें करने लगे। बातों ही बातों में श्रेया ने इस रेस्टोरेंट की बहुत तारीफ़ की। उसे ये रेस्टोरेंट बहुत ही पसंद आ गया था। शिव ने उसकी मुँह से रेस्टोरेंट की तारीफ़ सुन के एक मैसेज राघव किया और रेस्टोरेंट खरीदने के लिए कहा, क्योंकि ये उसकी जान को पसंद था, वो ये उसे उसकी बर्थडे पर गिफ्ट देगा ऐसा उसने सोच लिया था।
और शिव के लिए ये रेस्टोरेंट खरीदना कोई बड़ी बात नहीं थी। शिव के मैसेज को देखकर उधर राघव ने भी अपना काम कर दिया था। कोष्टक डॉट। थोड़ी देर बाद उनका खाना भी आ गया। शिव और श्रेया अपना लंच करने लगे। खाना खाने बाद शिव ने श्रेया के कहने पर आइसक्रीम ऑर्डर की। श्रेया आराम से बड़े ही मज़े से आइसक्रीम खा रही थी और शिव उसे निहार रहा था। शिव को इसे अपने तरफ देखता देखकर श्रेया कहती, क्या आपको भी आइसक्रीम खानी है? इतना कहकर वो अपनी आइसक्रीम को देखने लगती है, जो कि थोड़ी ही रह गई थी। जल्दी से उसे खा लेती है और शिव की तरफ देखकर कहती है, खत्म हो गई। क्यूट सा एक्सप्रेशन बना देती है। शिव तो उसे ऐसा करता देखता ही रहता और अपने चेहरे पर शैतानी मुस्कुराहट लाकर श्रेया को देखने लगता है। श्रेया कुछ समझ जाती उसके पहले शिव उसे उठा के अपने गोद में बैठता है और कहता, कोई बात नहीं, मैं इसी से काम चला लूंगा। श्रेया को तो कुछ समझ ही नहीं आया उसके साथ क्या हो रहा है और शिव उसे ऐसा क्यों कह रहा है। वो कुछ कहती समझती उससे पहले शिव अपने होठों को उसके होठों पर रख देता है और उसके होठों पर लगी आइसक्रीम को लीक करने लगता है और ऐसे ही करते करते उसे बहुत ही प्यार से किस करने लगता है। श्रेया को जब समझ आता है तब तक देर हो चुकी थी। शिव उसे बहुत ही प्यार से किस कर रहा था तो वो भी उसमें खो जाती है और उसे बैक किस करने लगती है। शिव जब श्रेया को अपना साथ देता देखता है तो उसे और पैशनेटली किस करने लगता है। उसका एक हाथ श्रेया के बालों के पीछे था और दूसरा श्रेया के पेट पर चल रहा था। जब उसने देखा कि श्रेया को सांस लेने में दिक्कत होती है तो वो न चाहते हुए भी उसे छोड़ देता है। उसका सिर अपने सीने में रखकर सहलाने लगता है। शिव श्रेया को डीप ब्रेथ लेने को कहता है। जब श्रेया नॉर्मल होती है तो उसे कहता है, तुम्हें प्रैक्टिस की जरूरत है, कितनी जल्दी थक जाती हो और सांस लेने भी भूल जाती हो, कोई बात नहीं, मैं सब सिखा दूंगा। ये सब वो उसके बाल सहलाते हुए कहता है। श्रेया उसकी बातें सुन के बहुत शर्म आ रही थी। वो उसके सीने में अपना चेहरा छुपा लेती है और उसे कहते हैं, आप ऐसे कैसे बातें कर रहे हो, मुझे शर्म आ रही है। उसके गाल शर्म से लाल हो गए थे। शिव को श्रेया को ऐसे देखकर उस पर बहुत प्यार आ रहा था। उसे ऐसे शर्माते देखकर वो उसे टीज करना बंद कर देता है और ऐसे ही थोड़ी देर बातें करने के बाद वो दोनों रेस्टोरेंट से चले जाते हैं। शिव श्रेया को उसके घर छोड़कर ऑफिस चला जाता है और अपने काम में बिजी हो जाता है। श्रेया अपने रूम में आकर ड्रेस चेंज करती है। उसने बहुत ही कंफर्टेबल शॉर्ट्स और टी शर्ट पहना था। वो आज बहुत खुश थी। आज वो और शिव पहली बार लंच डेट पर गए थे। शिव का उसके साथ इतना अच्छा बर्ताव करना उसको बहुत ही अच्छा लगता था। वो ऐसे ही शिव के बारे में सोच रही थी। थोड़ी देर बाद वो उठकर अपने स्टडी टेबल पर जाकर बैठ जाती है और जहां से उसने वो किताब रीड करना छोड़ दी थी शिव के साथ लंच करने के लिए जाने के लिए, वहां से वो उसे रीड करने लगती है। शाम को पाँच बजे श्रेया अपने गार्डन में टहल रही थी। उसके साथ एक मेड और कल उसने जिस तोते को बचाया था वो भी था। तभी एक सर्वेंट उससे आकर कहता है कि मिस कोई आपसे मिलने आया है, उनने अपना नाम विद्या बताया है कि रही है कि आपकी फ्रेंड है।
श्रेया उसमें से कहती है, उसे गार्डन में लेकर आ जाओ और हमारे लिए स्नैक्स भी यहीं पर ले आओ। ओ मेड जी कहकर चली गई। उसी के साथ श्रेया के साथ जो मैं थी वो भी उनके लिए खाने को लाने चली गई। विद्या गार्डन में आकर देखती है कि श्रेया के हाथ में तोता है और उसे लेकर गार्डन में टहल रही है तो वो उसकी तरफ़ चली जाती है। श्रेया विद्या को देखकर तोते को पेड़ की ढाली पर बैठा देती है। वो पेड़ पेरू का था, तोता उस पेड़ की दूसरी ढाली पर बैठकर पेरू खाने लगता है। तोता काफ़ी हद तक ठीक हो गया था, श्रेया ने अपनी पावर से उसे हिल कर दिया था। श्रेया जब तोते को आराम से फल खाते देखती है तो वो मुस्कुराकर विद्या की तरफ़ चली जाती है। श्रेया और विद्या दिनों ही गार्डन में लगे चेयर पर बैठ जाते हैं। श्रेया विद्या से कहती है, कैसी है तू? कल ही हमारे एग्ज़ाम खत्म हुए और तुझे मेरी इतनी याद आ रही थी कि तू सीधा मुझे से मिलने चली आई। वो विद्या से मज़ाक कर रही थी। दोनों बहुत ही अच्छी फ्रेंड्स, दोनों ही ऐसे ही हमेशा एक दूसरे की टांग खिंचाई करती रहती थी। विद्या भी समझ गई कि श्रेया मज़ाक उड़ा रही है तो वो भी उससे कहती, हाँ मुझे तेरी बहुत याद आ रही थी तो आ गई तुझसे मिलने, पर तुमको तो मेरी याद ही नहीं आई, यही है क्या दोस्ती दोस्त? दोस्त, ना रहा, अब मैं क्या करूँ? नौटंकी करती हुई, कोष्टक डॉट, श्रेया उसकी बातों पर हंस देती है, और विद्या भी हंसती है, और फिर दोनों का बातों का सिलसिला शुरू हो जाता है। सर्वेंट टेबल स्नैक्स रखकर चला जाता है, दोनों स्नैक्स खाते बातें करते हुए सनसेट एंजॉय कर रहे थे। बातों ही बातों में विद्या उसे बताती है कि वो अपनी मॉम के साथ आई थी, उसकी मॉम की सहेली के घर, उसकी मॉम उनकी सहेली के घर चली गई और मैं अपने वैसे भी मुझे वहाँ बोर हो जाता उनकी बातों से तो मैं यहाँ चली आई। श्रेया उसे कहती, अच्छा किया जो तू आ गई, हमने एग्ज़ाम के दौरान भी ठीक से बातें नहीं की और नहीं मिले, एग्ज़ाम के बाद सीधा घर, आज बहुत अच्छा लग रहा है। विद्या कहती है, हाँ तुम ठीक कह रही हो, और मुझे आज कितने दिन के बाद तुम्हारे साथ बैठकर सनसेट एंजॉय करना बहुत अच्छा लग रहा है। दोनों ऐसे ही ढेर सारी बातें करती हैं, तभी विद्या का ध्यान तोते पर जाता है, जो आराम से अपना खाना एंजॉय कर रहा था। वो उसके बारे में श्रेया से पूछती है तो श्रेया उसे उसके बारे में सब बताती है, कैसे वो कल शाम को गार्डन में टहल रही थी तभी उसे किसी के फड़फड़ाने की आवाज़ आई। जब उसने वहाँ जाकर देखा तो उसे ये तोता बहुत ही जख्मी हालत में मिला, इसके पैरों में डोरी अड़क गई थी जिसके वजह से वो उड़ नहीं पा रहा था। तो उसने वो डोरी निकल दी और उसका फ़र्स्ट एड किया और उसे खाने के लिए कुछ दिया, और तब से ये उसकी बालकनी में बने हुए गार्डन में था। अब ये काफ़ी हद ठीक हो गया है और अभी वो इस यहाँ लेकर आई थी। विद्या ये सब सुनकर बहुत ही अच्छा लगता है कि तोता अब ठीक है, वो एक एनिमल और बर्ड्स लवर थी और श्रेया भी, तो दोनों की सोच आपस में बहुत ही मिलती है। विद्या उस तोते के पास जाती है और उसके सर को सहला देती है, उसे वो बहुत प्यारा लगा। उसने तो श्रेया से कहकर उसके साथ दो माइनस तीन फ़ोटो भी खींच ली थी। थोड़ी ही देर में तोता भी उसके साथ घुल मिल गया और उसके हाथ पर बैठ गया। श्रेया ने उन दोनों की ओर फिर उसकी भी उनके साथ बहुत सारी सेल्फी ले ली।
तभी विद्या उसके मॉम का कॉल आ गया जो कि उसे बुला रही थी। उन्हें अब घर जाना था तो वो श्रेया को कहती, अब मुझे चलना होगा, फिर मिलेंगे जल्दी। और वो उस तोते के माथे पर किस करती है और उसे श्रेया को देती है। तोता भी अपनी आवाज़ में उसे बाय हैंड वेविंग बोलता है। ये पहली बार था जब तोते ने कुछ बोला था। श्रेया शोक हो जाती है और विद्या भी। फिर दोनों होश आती तब उन्हें पता चलता कि तोता उन्हें सुन और उनके साथ बातें भी कर सकता है। विद्या दोनों को बाय करती है, मॉम के पास जाने के लिए निकलती है। श्रेया और उसके साथ वो तोता भी उसे गेट तक छोड़ने के लिए चला जाता है। विद्या को छोड़ने के बाद श्रेया तोते को एक सर्वेंट को देती जो उसे उसके बालकनी में बने छोटे से गार्डन में छोड़ने चली जाती है। श्रेया हॉल में लगे सोफे पे बैठ जाती अपनी मॉम का वेट करते, वो टीवी लगाती और टीवी देखने लगती है। वो टीवी पर कार्टून देख रही थी, इतनी बड़ी हो गई थी पर उसे भी कार्टून देखना बहुत अच्छा लगता है। ऐसे ही उसे अपनी मॉम का वेट करते करते आठ बज जाते हैं। आज उसके मॉम को काफ़ी लेट हो गया था, ऊपर से अनका फ़ोन भी नहीं लग रहा था। उसने उनके असिस्टेंट प्रिया को फ़ोन किया था, वो भी फ़ोन नहीं उठा रही थी, इसलिए वो बहुत ही परेशान हो गई थी। उसे समझ ही नहीं आ रहता कि भी क्या करे। उसे यूँ परेशान होते देख उसकी नैनी नित्या जी उसे समझती है कि आ जाएगी मैडम, बेटा आप परेशान न हो, उन्होंने सुबह बताया था उनकी ज़रूरी मीटिंग है, शायद इसलिए टाइम हो गया होगा और मोबाइल की बैटरी खत्म हो गई होगी, आप टेंशन न लो बेटा, मैडम आती ही होगी। श्रेया उनके समझने से थोड़ी शांत हो गई। तभी बाहर कार रुकने की आवाज़ आ गई। श्रेया समझ गई थी कि ये कार उसकी मॉम की ही है। वो जल्दी से भागकर बाहर गई और सिया जी जी अभी कार से जस्ट उतरी ही थी, उन्हें जाकर जोर से हक किया और रोने लगी। सिया जी पहले ही श्रेया के ऐसे अचानक हक से शोक में थी और उसके उनके गले लगकर रोने से उनके माथे पर लकीरें उभर गई। उन्हें समझ ही नहीं आया क्या हुआ है और श्रेया ऐसे क्यों रो रही है। तभी श्रेया के पीछे आई हुई नित्या जी श्रेया से कहती, बेटा मैडम बाहर से थक कर आ रही है, उन्हें घर में जाकर बैठने दो, बाद में आप उनसे बातें करना, और आपके ऐसे रोने से वो परेशान हो गई है। उद्धरण चिन्ह डॉट। तभी श्रेया का ध्यान आता ही कि उसकी मॉम काम से थक कर आ गई और वो घर में भी नहीं आई, उसने उन्हें बाहर ही गले लगाया है। पर वो भी क्या करती, वो डर गई थी। उसे इतने मुश्किल से तो माँ का प्यार मिला है, वो उसे खोना नहीं चाहती थी, वो उनसे बहुत प्यार करती थी। श्रेया सियाजी से अलग होकर उनका हाथ पकड़कर विला के अंदर ले जाती है। श्रेया अपने मॉम को सोफे पे बिठाकर उनसे सवाल करती है, मॉम आपको इतना वक्त कैसे लगा घर आने में, रोज तो जल्दी आते थे ना आप, और आपका फ़ोन बंद क्यों आ रहा है? मैंने आपकी असिस्टेंट प्रिया को भी कॉल किया था, उसने भी मेरा कॉल नहीं उठाया, आपको देर होने वाली थी तो मुझे कॉल कर बता देती ना। आपको पता है मैं कितना परेशान हो गई थी, आपके बारे में कुछ पता ही नहीं चल रहा था। सिया जी जो कब से श्रेया की नॉन स्टॉप सवाल सुनती है और उसका घबरा हुआ चेहरा और रोने कारण लाल हुए गाल देखती है तो उन्हें बहुत बुरा लगाता है। वो उसे गले लगाती है और प्यार से उसकी पीठ और एक हाथ से बालों को सहलाती है और श्रेया को नॉर्मल करने लगती है क्योंकि सांस फूल गई थी।
श्रेया की मॉम कहती है, सॉरी बेटा, माँ को माफ़ करना काम के चक्कर में भूल ही गई थी कि मेरा बच्चा मेरा वेट कर रहा है और मोबाइल की बैटरी डाउन हो गई थी और उसे चार्ज के एक टाइम ही नहीं मिला, आगे से कभी ऐसा नहीं होगा, आपको ज़रूर इन्फॉर्म करूँगी। इस बार मॉम को माफ़ करना। उद्धरण चिन्ह डॉट। श्रेया से अलग होकर वो अपने कान पकड़कर श्रेया से माफ़ी मांगती है। श्रेया उनकी बातों को सुनकर उन्हें माफ़ कर देती है और आगे से मोबाइल की बैटरी चार्ज रखने को और अगर कभी ऐसा लेट होगा तो कॉल करके बताने को कहती है और उनके हाथ को कान से नीचे करती है और अपने हाथों में लेकर कहती है, मॉम आप अपना ख्याल रखेगी और मुझे इन्फॉर्म ज़रूर करोगी जब आपको लेट हो जाएगा तब, प्रॉमिस करो। आपको पता है मैं कितना डर गई थी, आपका कॉल भी नहीं लग रहा था, ऊपर से आप कभी इतनी लेट नहीं आती, आप मुझे प्रॉमिस करो। उद्धरण चिन्ह डॉट। श्रेया की मॉम उसके हाथों को चूम लेती है और कहती है, प्रॉमिस बेटा, आगे से ऐसा नहीं होगा। उद्धरण चिन्ह डॉट। कुछ देर तक दोनों ऐसे ही बातें करते हैं। श्रेया भी अब नॉर्मल हो गई थी। वो अपनी मॉम को चेंज करने को कहती। श्रेया की मॉम श्रेया के माथे पे किस करके अपने रूम में चेंज करने चली जाती है। हॉल में खड़े सर्वेंट जब अपने मिस को अपनी मैडम की इतनी केयर करते देखते हैं तो सब बाउक हो जाते हैं, उनकी आंखें नम हो गई थी। उन्हें अपने मिस और मैडम के बीच का प्यार देखकर बहुत अच्छा लग रहा था। सब उन दोनों के लिए खुश थे और भगवान से उन्हें हमेशा खुश रखने की प्रेयर करते हैं। सिया जी के चेंज करने जाने के बाद श्रेया नित्या आंटी को डिनर लगाने को कहती है तो वो सर्वेंट की मदद से डिनर डाइनिंग टेबल पर लगा देती है। सिया जी के चेंज और फ्रेश होने के बाद दोनों माँ बेटी साथ में डिनर करते और फिर एक दूसरे को गुड नाइट कहकर अपने अपने रूम में सोने के लिए चले जाते हैं। आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड्स, कल मिलते हैं फिर एक नया एपिसोड के साथ। स्टोरी में आगे क्या होता है जानने के लिए देखिए कल का एपिसोड। आज का एपिसोड आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना फ्रेंड्स। अगर आपको आज का एपिसोड अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना एंड ऑल्सो चैनल को सब्सक्राइब भी करो यार, सिर्फ देखा कर छोड़ देते हो।